तो नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं math and magic tips YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के हिंदी का वर्णिका भाग दो का पहला अध्याय जो दे रखा है दही वाली मंगम्मा। फ्रेंड्स, एक बात मैं पहले ही आप लोग को क्लियर कर देता हूं, आज जो आप लोग वीडियो देखिएगा पाँच से दस मार्क्स आप लोग का पक्का हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मेरे भाई इससे रिलेटेड बहुत सारे सवाल आपको बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, खास करके दही वाले मंगम्मा से पाँच नंबर का आप लोग को लगभग Subjective भी पूछा जाता है, हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाइए। शुरू से लेकर वीडियो को अंत तक देखिए, पाँच से दस मार्क्स आप लोग के बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। और हाँ, आज जो प्रश्न बता रहे हैं ये प्रश्न, इसमें से एक दो प्रश्न आपको बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आप क्वेश्चन बैंक उल्टा के भी देखना, उसमें भी दही वाली मंगम्मा से बहुत सारे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए मेरे भाई शुरू से लेके अंत तक देखना। जो भी आपका दस से बारह मिनट का जो टाइम जाएगा बेफालतू का नहीं जाएगा, बिल्कुल सही समय पर जाएगा, ठीक है, जो कि आपको सही मार्ग ले जाएगा और सही नंबर दिला सकता है, ठीक है। तो चलो भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं, शुरू से अंत तक देखना। चलो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला नंबर प्रश्न है, आप लोग को पहले मैं एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ, इस अध्याय का नाम है दही वाली मंगम्मा और इसके लेखक जो है श्रीनिवास जी हैं, ठीक है। ये चीज़ भी आप लोग को याद रखना है, दही वाली मंगम्मा। अब यहाँ पे प्रश्न उठता, पहला प्रश्न है, मंगम्मा का अपने बहू के साथ किस बात को लेकर विवाद था, दोनों में अनबन किस बात के लिए था, दोनों में बनता नहीं था, ठीक है, तो क्यों नहीं बनता था, तो चलिए आपको इसके बारे में हम डिटेल से क्लियर करते हैं। मंगम्मा अपनी बहू के साथ बेटे पर अधिकार को लेकर विवाद था, ठीक है। मंगम्मा का अपनी बहू के साथ बेटे पर अधिकार, उसकी जो बहू थी उसके बेटे पर अधिकार करना चाहती थी, अपना अधिकार जमाना चाहती थी, और ये बात मंगम्मा को अच्छा नहीं लगता था, इस लेकर भी विवाद था। साथ ही मंगम्मा अपने बेटे पर अपने अपना हक नहीं छोड़ना चाहती थी। एक माँ जो है अपने बेटे पर से कैसे हक छोड़ रहेगी, और जबकि उसकी बहू जो थी अपने पति पर हक जमाना चाहती थी, और बहू ने किसी बात को लेकर एक दिन अपने बेटे को ही पीटा, मतलब मंगम्मा की जो पोता था उनको बहुत ज़्यादा पीटा, जिसे देखकर जो है मंगम्मा अपनी बहू को भला बुरा कह दिया। मतलब नॉर्मल सी बात है भाई, जब पोते और दादी का रिलेशन बहुत अच्छा होता है, प्यार होता है दोनों में, बच्चे से किसको ना प्यार होता है, तो वो देखकर उसकी सास जो है बहुत बोलने लगी और बोली तो इस बात के लेकर दोनों में विवाद उत्पन्न हो गया। सिंपल सा इसी तरह आप लोग को बोर्ड एग्जाम में लिख के आना, ठीक है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, कोई दिक्कत नहीं। आओ दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। रंगरप्पा कौन था, वह मंगम्मा से क्या चाहता था। अब देखो भाई यहाँ पे प्रश्न है, रंगरप्पा कौन था, वह मंगम्मा से क्या चाहता था। रंगरप्पा जो था मंगम्मा के ही गाँव का एक जुआरी था। कौन था? एक जुआरी था। वह मंगम्मा से कर्ज लेना चाहता था क्योंकि वह जानता था मंगम्मा अपने बेटे और बहू से अलग रहती थी। जब दोनों में विवाद हुआ सास और बहू में, तो मंगम्मा अपना अलग रास्ता बना लिया, अपना अलग रहने लगी, ठीक है। और इसका फायदा देखिए, दो आदमी लड़ेगा तीसरा आदमी फायदा उठाने लगता है ना। जो परिवार का सदस्य लड़ाई हुआ और तीसरा बंदा फायदा उठाने लगा। और यहाँ पे देखिए मंगम्मा अपने बेटे और बहू से अलग रहती थी तथा अपने पैसा को भी रखती थी, जो बचता उचता था दही बेच के वो पैसा रखती थी। और रंगप्पा माँ बेटे के बीच हुए झगड़ा का लाभ उठाना चाहता था। सिंपल सा आंसर लिखना भाई। आ जाओ तीसरे नंबर प्रश्न की ओर, ठीक है। अभी तक यार वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। हाँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें। आपके लिए हम इसी तरह के नए नए वीडियो और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो लाते रहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ ने यहाँ पे है बहू ने सास को मनाने के लिए कौन सा तरीका अपनाया, वही पुराना सा तरीका। कौन सा तरीका मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। जब सास बहू में झड़ाई लड़ाई झगड़ा होता है तो बहू क्या करते हैं, अपने बेटे को किसके नज़दीक भेज देते हैं, सास के नज़दीक। और सास जो है उसके उसका पोता है तो ज़रूर उसको प्यार करेगी, मानेगी। सिंपल सी बात है, इस तरह से दोनों में मिलाप हो जाएगा, ठीक है। तो बहू ने सास को मनाने के लिए कौन सा तरीका अपनाए, लिखेंगे कैसे सर? तो जब बहू को रंगरप्पा के द्वारा ज्ञात हुआ, जब बहू को रंगरप्पा के द्वारा ज्ञात हुआ, रंगरप्पा जो है उसके सास से कर्ज लेने चाहता है और उसकी सास रंगरप्पा को कर्ज देने के लिए स्वीकृति प्रदान की, मतलब स्वीकार कर लिया कि हाँ तुमको हम कर्ज दे देंगे। किसको? रंगरप्पा को। जब अपने बेटे को ढाल बनाकर पैसे लेने की तकरीब सोचने लगी, अब बहू जो है अपने बेटे को मतलब रंगरप्पा के पोते को भेजने लगी कहाँ? दादी के पास। वह जानती थी कि उसकी सास अपने पोते से बहुत प्यार करती थी। अंततः उसने अपने बेटे को दादी के पास ही रहने भेज दिया। यही तक तकरीब जो है अपनाई थी। आइए अगले प्रश्नों की ओर चलते हैं। आप चाहें तो इसका तीसरे नंबर का भी स्क्रीनशॉट ले लें। आइए चौथे नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। इस कहानी के कथावाचक कौन है, उसका परिचय दीजिए। तो बिल्कुल आसान है। देखिए, इस कहानी के कथावाचक बेंगलोर की रहने वाली एक संभ्रांत महिला थी जिसे मंगम्मा माँ जी कहते थे, ठीक है। और वह अंधविश्वासों से दूर और समझदार थी तथा सांसारिक परिस्थितियों को भली भांति समझती थी। ये तो सटीक तरीका हुआ। आप इसे लॉन्ग टाइप में कैसे लिखेंगे अथवा करके हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, ध्यान देंगे आप लोग। इस कहानी के कथावाचक लेखक की माँ है। लेखक की माँ प्रस्तुत कहानी के द्वितीय केंद्रीय चरित्र निभा रही। पहला कौन? मंगम्मा। कहानी के कथावस्तु लेखक की माँ द्वारा ताना बाना बुना गया है। ये जो कथावाचक कहानी है वो लेखक के माँ के द्वारा ताना बाना बुना गया है, मतलब उसी का रचा र, राम रचैया हुआ है, ठीक है।
मंगम्मा जब दही बेचने के लिए आती तो लेखक के घर जरूर आती और बढ़िया दही कुछ ना कुछ बेचकर जाती थी। धीरे धीरे मंगम्मा और लेखक की माँ में घनिष्ठता, मित्रता बढ़ने लगा। दोनों एक दूसरे महिला से जो है अट्रैक्ट होने लगी, दोनों में दोस्ती बन गई है, ठीक है। और मंगम्मा अपनी गृहस्थी का सारा हाल उसको सुनाती थी, एक औरत दूसरी औरत को जिस प्रकार से सुनाती है। और लेखक की माँ उसे कुछ ना कुछ सुझाव देता था, तौर तरीका देता था, कैसे करो वैसे करो, ये होगा, मतलब अच्छा खराब सब बताती थी। सास और बहू के अंतर कलह से परिवार बिगड़ जाता है और मंगम्मा अंतर्व्यवस्था को सुनकर लेखक की माँ को मन ही बोझल हो जाता था। ममता की मूर्तिमान रहने वाली नारी दुर्गा क्यों बन जाती है, इसका ज्वलंत उदाहरण जो था कौन थी, लेखक की माँ को देखकर सुनना पड़ता था ये सारी चीज़। तो आइए अगले प्रश्नों की ओर चलते हैं, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। आइए पांचवें नंबर प्रश्नों की ओर आते हैं। मंगम्मा का चरित्र चित्रण वर्णन करें। ये तो प्रश्न बहुत ही ज़्यादा VVI है, इंपॉर्टेंट है, ज़रूर याद कर लेना, ठीक है। अब देखिए मंगम्मा के बारे में समझते हैं। मंगम्मा गांव की सीधी साधी नारी की प्रतिनिधित्व करती थी और मंगम्मा ने यह कभी नहीं सोचा था कि उसका बेटा अपनी बहू के दबाव में आकर उसे छोड़ देगा, जो आजकल का रीति रिवाज है, आप भी जानते हैं। मंगम्मा और उसकी बहू यह अच्छे से जानती थी कि पत्नी का श्रृंगार क्या होता है, पति होता है। और मंगम्मा भोली भोली भाली एक सदस्य जो नारी थी, मतलब सहृदय नारी थी, मतलब एक साधारण नारी थी, और जो दही बेचकर अपना जीवन यापन करती थी और दही को लेकर वह एक गांव से दूसरे गांव में तथा शहरों में बेचने जाया करती थी, जिससे वो कुछ पैसे मिलते थे, उसमें कुछ वह संचय कर लेती थी, बचा लेती थी। वह अपने पोते को भी काफ़ी प्यार करती थी। इस प्रकार एक भारतीय नारी है जो सम्मान के साथ जीना चाहती है। अब आते हैं हम लोग असली पॉइंट पे, छठे नंबर प्रश्न पे। और यार हाँ, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो यार वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नई वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो इसी तरह की वीडियो चाहते हो ज़रूर लाइक करना, साथ में कमेंट करके ज़रूर आप अपने बारे में बताना कि सर कैसा लगा। कहानी का सारांश प्रस्तुत कीजिए। तो आइए हम लोग छठे नंबर को सटीक तरीका से इसका आंसर करते हैं, कहानी का सारांश। तो कहानी का सारांश यदि पूछा जाए, सबसे पहले कहानी का नाम लिखेंगे इन्वर्टेड कोमा के अंदर, दही वाली मंगम्मा। क्या था कहानी का नाम? दही वाली मंगम्मा। पाठ के लेखक कौन थे? श्रीनिवास जी थे। इस कहानी का मुख्य चरित्र मंगम्मा, मतलब मुख्य चरित्र जो निभा रही थी कौन थी? मंगम्मा। और द्वितीय चरित्र लेखक की माँ। और मंगम्मा अबलूर के समीप वेंकटपुर की रहने वाली थी, जो रोज दही बेचने बेंगलोर आती थी। और मंगम्मा का जो है पति नहीं थी, वो एक विधवा औरत थी। और बेटा बहू के गृह कलश, मतलब घर की लड़ाई के कारण वह अलग होकर प्रत्यक्ष में वह प्रत्यक्ष में जो झगड़ा का कारण थे पोते का पिटाई था, किंतु मूल रूप से सास बहू का अधिकार संबंधी ईर्ष्याई था। मतलब सास बहू में अनबन होते रहता था। औरत का, औरत को अकेला जानकर कुछ अवांछित तत्व के लोग जो उसके धन और प्रतिष्ठा पर भी आंख उठाता था, जो जैसे कि रंगरप्पा था, जिसे बहू की पैनी निगाहों ने तोड़ दिया। देखे आपने किस तरह रंगरप्पा का खेल बिगाड़ दी उसकी बहू ने अपने बेटे को भेज के दादी के पास। तो आपको मैंने ये कहानी पूरा समझा ही दिया है, चलिए कोई दिक्कत नहीं। उसने बेटे को दादी के पास भेजने का एक नाटक किया था। अब मंगम्मा पोते के लिए मिठाई भी बाजार से खरीद कर ले जाने लगी और एक दिन कौवा ने उसके माथे पर माथे पर मिठाई ले उड़ा। अंधविश्वास के कारण मंगम्मा भयभीत हो उठी। बहू के द्वारा नाटकीय ढंग से पोते पोते को दादी के पास भेजने का बहू का मंत्र बड़ा कारगर साबित हुआ। दूरी बढ़ने से भी प्रेम बढ़ती है, ये बात आप लोग को पता ही होगा। जो मित्र आपके दूर रहते होंगे बहुत ज़्यादा उससे मित्रता बढ़ती है, जो पास रहते हैं उससे ज़्यादा लड़ाई होता है। मानसिक का तनाव घटता है। हुआ भी ऐसा ही, वहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मंगम्मा को अपनी बहू का सौहार्द बेटे और पोते में स्नेह नजर आने लगा। बड़े बूढ़ों ने समझाया, बहू ने मंगम्मा को अपने जिम्मे ले लिया और बहू ने बहू ने बड़ी कुशलता से पुनः परिवार में शांति स्थापित कर लिया और पूर्ववत रहने लगी। अंततः इस कहानी से यह सीख मिलता है, हमें किसी भी परिस्थिति में अपने परिवार के सदस्यों से अलग नहीं रहना चाहिए। हमें हमेशा साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। यदि आपके फैमिली मेम्बर में चार मेंबर हैं तो आप यदि एक साथ रहते हैं तो यदि मान लिया जाए एक साथ रहते हैं तो कहीं भी खड़ा होंगे तो आप चार आदमी खड़ा होंगे। तो आपको पाँच एक दो आदमी ढूंढने की ज़रूरत नहीं होगा। अगर आप इसमें अलग हो जाते हैं तो आप तीसरे आदमी को ढूंढिएगा। यदि आप साथ हैं, यदि आपको ज़रूरत पड़ गया तो चारों आपका हेल्प कर सकता है। इसलिए कभी भी कोई भी परिस्थिति क्यों ना आ जाए, अपने परिवार के सदस्य से अलग नहीं रहना चाहिए। अब साथ में रहना चाहिए, साथ में खुशी रहना चाहिए। झगड़े लड़ाई तो हर किसी के घर में होता ही है। तो ये कहानी थी दही वाली मंगम्मा का, दही वाली मंगम्मा। तो आप आज की इस वीडियो में सारी कहानी और सारे प्रश्न उत्तर आपने डील कर लिया। तो अभी तक क्या करते हो यार, वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ भी शेयर करो। हाँ, इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक मिलना चाहिए, कोई भी डिसलाइक नहीं चाहिए मुझे। बिल्कुल आसान तरीका, आसान भाषा में बताएं। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।